आज की मेरी यह वीडियो उन लोगों के लिए है जिनकी बालों की स्ट्रेंथ रिस्ट्रिक्ट हो गई है, जिनके बाल बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहे हैं और जिनके बालों में dandruff हो गई है, जिनके बाल एक साल से सेम लेंथ पे हैं, एक इंच भी नहीं बढ़े। और आप लोग बोल रहे होंगे कि हमने तो बहुत सारी रेमेडीज ट्राई की है लेकिन असर तो एक का भी नहीं हो रहा, अब हम क्या करें। तो यकीन मानिए ये रेमेडी आपके लिए ही है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि हमारे बाल बहुत टूट चुके हैं, बेबी हेयर्स आ गए हैं, उनकी रीग्रोथ नहीं हो रही है, जितने थे उतने ही हैं। अगर आप इस रेमेडी को यूज करेंगे तो ये आपको ऐसे ऐसे रिजल्ट दे सकते हैं कि आपको विश्वास ही नहीं होगा। मैं आपको अपना खुद चेंजेस दिखा चुकी हूँ। मेरे बाल देखिए कितने शाइनी लग रहे हैं, देखिए ये फ्रिज बिल्कुल नहीं है मेरे बालों में। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम है भानुप्रिया और आप मुझे bhanupriya Kaushik के चैनल पर देख रहे हैं। मेरे चैनल का हिस्सा बनने के लिए आपको क्या करना है, आपको नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन जो कि लाल रंग का है उसको क्लिक करना है, उसके साथ ही एक बेल आइकन है उसको भी क्लिक करना है ताकि आप मेरे जितने भी अपकमिंग वीडियोस अपलोड होंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल जाए और आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो। आज के वीडियो में मैं आपसे इतनी आसान रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जिससे आपके बालों की जो ग्रोथ ना होने वाली प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए, dandruff की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए और जो आपके बेबी हेयर्स आ रहे हैं और वो ग्रोथ नहीं कर रहे हैं वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, और जो अपना हेयर फॉल रोकना चाहते हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाली है। देखिए, कोई भी रेमेडी तब तक काम नहीं करेगी जब तक आप अंदर से स्वस्थ नहीं होंगे। अब आप पूछेंगे कि हमें सप्लीमेंट्स लेने होंगे। जी नहीं, आपको सप्लीमेंट्स नहीं लेने होंगे, आपको सिर्फ एक बैलेंस्ड डाइट लेनी होगी। अब बैलेंस्ड डाइट में क्या आता है? बैलेंस्ड डाइट में आता है आपका दाल, रोटी, सब्जी, दही, चावल और आपके नट्स। में आपके मगज़ आते हैं, कद्दू के बीज आते हैं, फ्लैक्स सीड्स आते हैं, चिया सीड्स आते हैं। ये सब, इन सब का सेवन आपको अपने रेगुलर बेसिस पे करना होगा, अपनी डाइट में इंक्लूड करना होगा ताकि आपको किसी भी टाइप की कोई भी डेफिशिएंसी ना हो।
अगर आपकी बॉडी अंदर से स्वस्थ होगी तो वो ही आपके चेहरे पर और आपके बालों पे दिखेगा। आप अपनी डाइट में करेले का जूस, नीम का जूस, एलोवेरा का जूस, ये सब कुछ अपने डाइट में इंक्लूड कीजिए, क्योंकि ये आपकी बॉडी को अंदर से प्यूरिफाई करेगा। और अगर आपकी बॉडी अंदर से पूरी तरह से प्यूरिफाई होगी तो आपके स्किन पर नेचुरली ग्लो आएगा और आपके बाल भी बहुत अच्छे होंगे। तो बाहर का एप्लीकेशन भी ज़रूरी है, लेकिन जब तक आप अंदर से स्वस्थ नहीं होंगे तो बाहर भी आप कितना भी कोई भी प्रोडक्ट लगा लीजिए, आपको उतने बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे जितना आपको अंदर की अपनी डेफिशिएंसी को पूरा करने पर मिलेगी। एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए आपको आज क्या लेना है, आपको आज प्लांट बेस्ड aloevera gel अगर पॉसिबल हो तो प्लांट बेस्ड ले लीजिए, नहीं तो मार्केट में जो भी आता है मिलता है वो ले लीजिए, जो भी आपको कन्वीनियंट लगे, जो आपके लिए ईजी हो लेना। अब एलोवेरा जेल मैं प्रेफर करूंगी कि आप जो मार्केट वाला एलोवेरा जेल ले रहे हैं वो ट्रांसपेरेंट हो, क्योंकि ट्रांसपेरेंट ज़्यादा रिलायबल होता है, उसके ऊपर हम ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हैं, उसमें ज़्यादा प्रिजर्वेटिव्स तो वैसे दोनों में होते हैं, चाहे ट्रांसपेरेंट हो या फिर कलर्ड हो, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ये रिलायबल होता है। बाकी जैसे आपको सही लगे, जो आपको कन्वीनियंट हो, जैसा आपको कन्वीनियंट हो, आप उस तरह से कीजिए। अब हम बात करते हैं एलोवेरा जेल की। मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को मुझे बताना ज़रूरी है कि एलोवेरा जेल की क्या क्या फ़ायदे हैं, लेकिन शायद मेरे कुछ एक दोस्त ऐसे होंगे जिनको एलोवेरा के बारे में कुछ खास ना पता हो, तो चलिए उनके लिए हम थोड़ा सा उनको बता देते हैं कि एलोवेरा जेल एक्चुअल में हमें क्या क्या फ़ायदे देता है। एलोवेरा जेल में एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी होती है। जैसे कई बार आपने सुना होगा कि बालों में फंगल इन्फेक्शन हो गया है या हमारे जो फॉलिकल्स होते हैं यहाँ पे उनके में उसमें कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, तो एलोवेरा जेल इन सब चीज़ों को क्योर करने में, फिक्स करने में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हमारे dandruff हो जाती है, dandruff को भी ये पूरी तरह से क्योर करता है। ये तो आप सबको ही पता है कि ये हेयर फॉल को रोकता है और हमारे रूट्स को नरिशमेंट देता है, और उसको उसमें क्योंकि इसमें vitamin C, E, B12 and folic acid होते हैं, तो ये हमारे बालों को स्मूथ करता है और इनको एक स्ट्रॉन्ग रूट्स प्रोवाइड करता है। जितना हमारे बालों को नरिशमेंट चाहिए वो सब कुछ हमें प्रोवाइड करता है। एलोवेरा जेल हमारे बालों का जो ब्लड सर्कुलेशन है उसको बढ़ाता है। ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से हमारे रूट्स तक पहुंचेगा तो हमारे जो रूट्स हैं, हमारे जो बाल हैं वो स्ट्रॉन्ग होंगे, जल्दी नहीं टूटेंगे। जैसे पूरा का पूरा स्ट्रैंड निकल जाता है बाल का, वो नहीं निकलेगा आपका, क्योंकि वो पूरा जितना जो चीज़ चाहिए बालों को वो सब कुछ एलोवेरा जेल उनको प्रोवाइड करता है। हमारे बालों में ईचीनेस हो जाती है, खुजली, उसको क्या कर, जब हम एलोवेरा जेल को अप्लाई करते हैं तो हमारे ठंडक मिलती है बालों को, नरिश करता है बालों को, तो वो जो ईचीनेस है वो खत्म हो जाती है। Frizziness को रिड्यूस करता है, हेयर्स को स्मूथ करता है। जो भी रेमेडीज मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करती हूँ वो सब मैंने पर्सनली यूज की हुई है। मेरे साथ इतने अच्छे इनके रिजल्ट्स हुए तो मुझे लगा कि जो रिजल्ट मुझे मिल रहा है शायद बहुत से लोग ऐसे होंगे कि उनको भी ज़रूरत होगी इन सब रिजल्ट्स की, इसलिए मैं आपसे ये सब कुछ शेयर कर रही हूँ। अब हमें करना क्या है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ईजी है। हमें इसमें कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट नहीं लेने हैं, हमें सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट ही लेने हैं।
यहाँ मैंने एलोवेरा फ्रेश लीफ लिया है और इसको पील ऑफ किया है, इसमें से जेल को एक्सट्रैक्ट कर लिया है। इसको अच्छे से छील कर इसमें से हम जेल को निकाल लेंगे। अब एक ब्लेंडर जार लेंगे, उसके अंदर इसको छोटे छोटे पीसेस करके हम डाल देंगे और अब हम इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। एक बॉल में निकालेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए इस तरह से रहेगी। अब कैस्टर ऑयल लेंगे, कैस्टर ऑयल के 2 स्पून्स हम इसमें ऐड करेंगे और उसको अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे। अब हम अपने बालों को पहले अच्छे से कोम कर लेंगे, डिटैंगल करके फिर हम धीरे धीरे अपने पार्टीशंस करेंगे और इसको अपने बालों पर अप्लाई करेंगे। दोस्तों, मेरे बाल रिबॉन्डिंग के बाद बहुत ही बेकार हो गए थे, तो इस एलोवेरा जेल ने मेरे बालों को काफ़ी हद तक सही किया है। तो मुझे लगा कि जैसे मुझे इसका फ़ायदा मिल रहा है तो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूं, इसलिए मैंने आपके लिए ये स्पेशली आपको दिखाने के लिए ये वीडियो किया। मेरे बाल इससे बहुत ही सुंदर हो गए हैं और जो डैमेज्ड हेयर थे अब वो रिपेयर हो चुके हैं। तो ऐसे ही आपको ये धीरे धीरे अपने पूरे बालों पर अप्लाई करना है। इससे आपके जितने भी रफ़ बाल हैं उनमें शाइन आ जाएगी और सुंदर बहुत ही शाइनी हो जाएंगे। देखिए पूरे बालों पर लगाकर आपको फिर इसके 2 मिनट तक आपको हेयर मसाज करनी है। अपनी हेड मसाज अच्छे से 2 मिनट्स तक आप करिए। उसके बाद आप अपने बालों को एक बन बना लीजिए, टाई कर लीजिए।
और 1 to 2 hours के लिए आपने उसको बालों पे लगे रहने देना है। उसके बाद आपने क्या करना है, अपने नॉर्मल जो आपका माइल्ड शैम्पू है आपने उससे अपने हेयर वॉश करने हैं और अपने हेयर्स को नेचुरली ड्राई होने देना। ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको कुछ भी अच्छा लगे, कोई सजेशंस हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर, अगर मुझसे कुछ भी मिस हुआ हो तो वो भी मुझे ज़रूर बताना। Till then bye bye friends, तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो में। Okay bye.